हेलो दोस्तों श्रेशिवाय नमस्तु ब्रम दोस्तों तो अभी तक आप लोगों निश्रिव महापुराड के विद्धेश और सहित्ता के अध्याय 12 का स्रवर किया आज हम अध्याय 13 का पाठ करेंगे और आप लोगों को सुनाएंगे तो हे महादेव जो कोई भी आपका परमार तता उनमें देवा राधन से विभिन प्रकार के फलों की प्राप्ति का कथन रिशियों ने कहा प्रभू अग्नियग देवयग ब्रम्वयग गुरु पूजा तता व्रहात्रप्ति का हमारे समश्क्रम सा वड़न कीजिए सूजी बोले महारिश्यों ग्रहस्त पूरुजान ही अग्नियग हैं वे समिधा का ही अग्नियमें हवन करें ब्राहमडो ब्रह्मचार आस्रा में निवास करने वाले दुजों का जब तक बिवार नहों जाए और वे ओपास सनाई की प्रतिष्ठा ना कर लें तब तक उनके लिए अग्नियमें समिधा की आहुत व्रत आधि का पालन तथा विसेश यजन आधि ही कर्तब्य है यही उनके लिए अग्नियग्य है दुजो जिनोंने ब्रह्म्भा अग्नी को पिसरजित करके अपने आत्माओं ही में अग्नी का आरोग कर लिया है ऐसे वान प्रस्थियों और सन्यासियों के लिए यही हवन या अग्नियग्य है कि वे विहित समय पर हितकर परमित और पवित्र अन्न का भोजन करने ब्रह्मभाडों सामेकाल अग्नी के लिए ही हुई आहुत संपत्ति प्रदान करने वाली होती ऐसा जानना चाहिए और प्राताकाल सूर को दी हुई आहुति आयु की व्रद्धि करने व है इस प्रकार या अग्नियग्य वढण किया गया इंद्र यादी समस्त देवताओं के उत्देश से अग्न में जो अहुत दी जाती है उसे देवयग्य समझना चाहिए इस थाली पाक आधियगों को देवयग्य ही मानना चाहिए लोकी अग्न में प्रतिष्ठा जो करण आधिसंस का निर्मित हवन कर्म उन्हें वी देवयग्य के ही अंतरगत जानना चाहिए अब ब्रह्म्य यग का बढ़न सुनो दुझ को चाहिए कि वादेवताओं की त्रप्ति के लिए निरंतर ब्रह्म्य यग करे वेदो का जो नित अध्यनवा स्वाद होता है उसी को ब्रह्मय यग कहा गया है प्राता नित कर्म के अंतरगत साम काल तक ब्रह्म्य यग किया हुआ उसके बाद रात में इसका विधान नहीं है अगनिके बिना देवयग कैसे संपन होता है इसे तुम लोग स्रधर से और आधर पूरवक सुनो स्रश्टी के आरंभ में सर्वग द सदो के भी आउसद हैं उन भगवान ने पहले अपने वार की कलपना की जो आरोग प्रदान करने वाला है तक पशात अपनी माया सक्ति का वार बनाया जो संपत प्रदान करने वाला है जन्म काल में दुर्गति ग्रष्ट बाल की रच्छा के लिए उन्होंने कुमार के वार की कलपणा की तक पर शर्व सामर्थ महाद्योजी ने आलस और पाप की निर्वत तथा समस्त्र लोकों का हिच करने की इच्छा से लोका रच्छक भगवान विश्णों का वार बनाया है इसके बाद सबसके स्वामी भगवान सिवने पुष्टिया और अच्छा के लिए आयू लोगों का सुभा शुप फल देने के लिए भगवान सिवने इंद्र और यम के वारों का निर्मार किया ये दोनों वार कंसा भोग देने वाले तथा लोगों के म्रत्य भै को दूर करने वाले हैं इसके बाद सूर्व आधि सात ग्रहों को जो अपने ही सरूह भूद तथा प्राणियों के लिए सुख दुख के सूचक है भगवान से उन्हें उपरिव्ट साथ वारों का स्वामी निश्यत किया वे सब के सब ग्रहन शत्रों के जोरती मैं मंडल में प्रतिष्ठा स्यू के वार या दिन के स्वामी सूर है सक्त समंधी वार के स्वामी सूम है कुमार समंधी दिन के अधि पति मंगल है विश्णु वार के समंधी बुद्ध है ब्रंभा जी के वार के अधि पति ब्रहश्पत है इंद्रवार के स्वामी सुक्र और यम वार के स्वामी सनेश्च करते हैं बुद्ध पुष्ट देते हैं और शॉक्र भोग देते हैं और सनेच्च सम्रत्यु का निवार करते cry यह साथ वारों की कर्म साथ फल बताएं गया जो उन उन पर देवताओं की प्रति से प्राफ्थ होते हैं अन देवताओं की पूजा का फल देने वाले भगवान स्यू ही हैं देवताओं की प्रसंता के लिए पूजा की प्रकार की है पद्धत बनाई गई है उन उन देवताओं के मंत्रों का जब या पहला प्रकार है उनके लिए होम करना दूसरा दान करना तीस तथा तप करना चौथा प्रकार है किसी वेदी पर प्रतिमा में अग्न में अत्मा व्रामण के सरीर में आराध देवता की भावना करके 16 उप्चारों से उनकी पूजा आराधना करना पांचमा प्रकार है तो दोस्तों अभी हमने ये आप लोगों को तेरवा अधाय आधा सु झाल झाल